आज हम लोग बनाएंगे Chicken Curry। Chicken वैसे तो बहुत लोगों को पसंद आती है, एक्चुअली मुझे भी बहुत पसंद है। तो चलिए बनाते हैं हम लोग बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही सिंपल तरीके से Chicken ki sabji.
नमस्ते, मेरा नाम Laxmi Majagahe है। चलिए शुरू करते हैं आज की मजेदार रेसिपी।
Chicken ki sabji या फिर Chicken Curry बनाने के लिए ये मैं करीब आधा किलो के करीब Chicken ली हूँ। Chicken को हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने के लिए क्या करें, Chicken को ना मैंने सबसे पहले अच्छी तरह से धो ली हूँ। उसके बाद में इसमें ही हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक डाले। इस वक्त बहुत ज्यादा ना डाले, थोड़े थोड़े ही डाले। तो ये सभी चीजें मैंने डाल दी हूँ। उसके बाद में क्या करना है, इनको अच्छी तरह से मिक्स करना है। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद में इन्हें ढक कर कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए रखें। अगर आपके पास में ज्यादा टाइम है तो आप ज्यादा समय भी रख सकते हैं। तो हमारी जो Chicken है हम लोग, अ, मैरिनेट करने के लिए रख दिए हैं। उसके बाद में क्या करना है, गैस में एक कढ़ाई रखें, कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म कर ले। गर्म कढ़ाई में ये अदरक, लहसुन और प्याज है। प्याज कम से कम 2 से 3 है, अदरक है 1 इंच टुकड़ा कटी हुई और लहसुन है 5 से 6 करी, इन्हें डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम 1 से 2 मिनट इन्हें अच्छी तरह से भून लेना है। हमारे जो प्याज, अदरक, लहसुन जो है ना वो अच्छी तरह से भून चुकी है। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही ये सूखी धनिया है 1 टेबल स्पून के करीब और ये हाफ टेबल स्पून के करीब जीरा है। आप चाहे तो इसमें कुछ खड़े मसाले भी डाल सकते हैं, जैसे दालचीनी है, लौंग, काली मिर्च, इलायची, ये सब भी डाल सकते हैं। उससे भी इसका जो टेस्ट है ना बहुत अच्छा आता है। लेकिन मैं बहुत ही सिंपल तरीके से ये जो Chicken ki sabji है वो बना रही हूँ, इसलिए सिर्फ सूखी धनिया और जीरा डाली हूँ। अगर आपके पास में सूखी धनिया नहीं है तो आप इसे पूरी तरह से स्किप भी कर सकते हैं। तो ये डाले और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इन्हें कम से कम 2 से 3 मिनट अच्छी तरह से पका लेना है। 2 से 3 मिनट हो गया है। हमारे जो, अ, प्याज, अदरक, लहसुन है वो अच्छी तरह से भून चुकी है। उसके बाद भी क्या करें, इन्हें निकाल ले और ठंडा होने दे। जब तक कि हमारी जो प्याज है अच्छी तरह से ठंडा हो रही है तब तक हम लोग क्या करेंगे, Chicken को ना फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई करने के लिए फिर से इसी कढ़ाई में तेल डाले, तेल को अच्छी तरह से गर्म कर ले। गरम तेल में तेजपत्ता डाले और तेजपत्ता को अच्छी तरह से ना भुनने दे, <laughs> मतलब कि अच्छी तरह से काला होने दे। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही हम लोग ये मैरिनेट करने के लिए Chicken को रखे थे ना, तो ये 15 से 20 मिनट हो गया है, अच्छी तरह से ये मैरिनेट हो गई है। उसके बाद में क्या करें, ये जो Chicken है ना इनको डाले और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम 3 से 4 मिनट इन्हें अच्छी तरह से ढककर पकाना है। 3 से 4 मिनट जब तक कि हमारी जो Chicken है वो पक रही है तब तक हम लोग क्या करेंगे, पेस्ट तैयार करेंगे। तो पेस्ट बनाने के लिए हम लोग लिए हैं एक मिक्सी की बर्तन लिए हैं। मिक्सी के बर्तन में ये जो, अ, अदरक, लहसुन और प्याज हम लोग भून कर रखे थे ना, तो वो अदरक, लहसुन और प्याज को डालें और इसमें ही थोड़ा सा पानी डालें और इनकी पेस्ट तैयार कर ले। देखिए इस तरह से पेस्ट बनाना है। हमारी जो पेस्ट है वो तैयार हो गई है। उधर 3 से 4 मिनट हो गए हैं, हमने ना अच्छी तरह से Chicken को ढक कर पका लिए हैं। इन्हें पकाने में थोड़ा टाइम लगता है, मतलब पकने में थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि ना ये जो Chicken है ना वो बॉयलर Chicken बोलते हैं ना, वो नहीं है, ये हल्का सा कड़क Chicken है, मतलब कि कड़क Chicken बोलते हैं इसको। मुझे सिर्फ कड़क Chicken का ही नाम याद आ रहा है, तो इसे कड़क Chicken बोलते हैं। तो ये कड़क Chicken को ना थोड़ा सा पकने में टाइम लगती है, तो ये हम लोग पका लिए हैं कम से कम 3 से 4 मिनट के करीब। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही, इसमें ही नमक डालें, लाल मिर्च पाउडर डालें और हल्दी पाउडर डालें। याद रखिए इस वक्त थोड़ा कम कम ही डालें क्योंकि हम लोग पहले ही मैरिनेट करते समय लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक डाले हैं, तो इस वक्त थोड़ा सा हिसाब से ही डालें। तो ये सारी चीजें डाल दें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इन्हें फिर से एक मिनट पका ले। एक मिनट के बाद में हम लोग जो पेस्ट तैयार किए हैं ना, वो पेस्ट को डालें। देखिए इस तरह से पेस्ट को डालने के बाद में सभी को अच्छी तरह से मिक्स करने कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद में इन्हें फिर से कम से कम दो से तीन मिनट अच्छी तरह से ढक के पकाना है। दो से तीन मिनट हो गया है। देखिए आप देख सकते हैं हमारी जो Chicken है कितनी अच्छी तरह से पक गई है। उसके बाद में क्या करें, आप ये Chicken को ना इसी तरह से खा सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा Chicken Curry बना रही हूँ या सब्जी बना रही हूँ, इसलिए ना मैं इसमें पानी डालूंगी। तो इसमें कम से कम छोटे ग्लास के करीब एक ग्लास के करीब पानी डालें और पानी डालने के बाद में सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इन्हें फिर से ढककर कम से कम तीन से चार मिनट अच्छी तरह से पका ले। तीन से चार मिनट हो गया है। देखिए आप देख सकते हैं हमारी जो Chicken ki sabji है कितनी अच्छी तरह से पक गई है। उसके बाद में क्या करें, इसमें ही बारीक कटी हुई हरी धनिया डालें। हरी धनिया डालने के बाद में सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले और फिर से ढक कर एक मिनट पकाए। एक मिनट हो गया है। हमारी जो Chicken है वो अच्छी तरह से पक गई है। गैस को बंद कर दे और ये जो Chicken ki sabji है ना, इन्हें आप जीरा राइस के साथ में, राइस के साथ में, रोटी के साथ में खाने के लिए सर्व कर सकते हैं। खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगती है। इस तरह से बहुत ही सिंपल तरीके से Chicken ki sabji बनाए खाए। और अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। और आप अपना कीमती वक्त निकालकर मेरे वीडियो को देखें, इसलिए बहुत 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 धन्यवाद। Thank you.